नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखने वाले चक्रवृद्धि ब्याज कैसे ज्ञात करते हैं। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है 4000 रुपये का 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 2.5 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। तो इसमें हमें जो है समय दिया गया है 2.5 वर्ष का, दर दे रखी है 10% और मूलधन है 4000 रुपये। तो अब आपको पता है कि हमेशा हम मूलधन को 100 मानकर जो है कोई भी क्वेश्चन को करते हैं, क्योंकि जो संख्या दी गई है मूलधन की वो अपने आप में हमेशा 100% होती है, ठीक है, और उसी पर जो है ब्याज लगाया जाता है। तो हम मानेंगे कि जो मूलधन की राशि है वो 100 है और उसका 10% करना है ब्याज, तो हो जाएगा 110% जो कि मिश्रधन होगा। मूलधन हो जाएगा यानी प्रिंसिपल अमाउंट और interest हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा अमाउंट, यानी कि मिश्रधन बन जाएगा 110%। अब हम इसको जो है 4000 गुणा जो है 2 साल और 6 महीने के लिए हैं, तो हम यहाँ पर कर लेंगे 110 एक साल का बट्टा 100 और 110 दूसरे साल का बट्टा 100 हो जाएगा। और तीसरे साल में आप देख रहे हैं कि पूरा वर्ष नहीं है, आधा वर्ष है, यानी कि 6 माह है, तो यहाँ पे हमें 10% जो है 12 माह का दे रखा है। 10% बराबर 12 माह, कितना 12 माह का ब्याज है, तो 6 माह का ब्याज हो जाएगा 10 का आधा यानी कि 5%, कितना हो जाएगा 5% हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे 105, क्योंकि आधे वर्ष का है तो 5 ही जोड़ेंगे इसमें, तो 105 बटा 100 इस प्रकार से इसको लिख देंगे। फिर यहाँ पे 2 0 से 2 0 4000 में से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ का 1 0 और यहाँ का 1 0 कैंसिल हो गया, फिर ऊपर का 1 0 1 0 कैंसिल हो गया, 100 का यहाँ पर 110 से 1 0 कैंसिल हो गया। अब जो बची है संख्या उसको हल करते हैं। 10 में 5 का भाग दिया 2 बार गया, 105 में 5 का भाग दिया 21 बार गया, ठीक है, और 2 का भाग जो है यहाँ पे 4 में दिया तो 2 बार गया। अब जो संख्या बची है वो बचेगी 2 गुणा 11 गुणा 11 गुणा 21। संख्या बची है 2 गुणा 11 गुणा 11 गुणा 21, ये संख्या बची है। तो अब हम इनको क्या करेंगे, आपस में गुणा कर लेंगे। इन सभी को आप गुणा करेंगे तो गुणा करते हैं तो आएगा आंसर हमारा 5082। क्या आएगा? 5082। ये आया है मिश्रधन, ठीक है। अब 5082 में से जो मूलधन है हमारा 4000 रुपये, उसको घटा देंगे हम तो आ जाएगा 1082, जो कि आपका चक्रवृद्धि ब्याज होगा 2.5 वर्ष का। यही आपका आंसर होगा। ओके, आशा करता हूँ कि अच्छे से समझ में आया होगा। एक बार फिर से समझा देता हूँ। यहाँ हमने जो है 100 मूलधन माना है, हमेशा जो है मूलधन को 100 मानकर ही क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो 100 मूलधन माना है, 10 जो है इसमें ब्याज जुड़ जाएगा 10%, तो मिश्रधन बन जाएगा 110%, ठीक है। इसी प्रकार से 4000 जो मूलधन दिया हुआ है उसका 110/100 इंटू 110/100, फिर 105, क्योंकि यहाँ पे 2.5 वर्ष है तो 6 माह का जो ब्याज है वो हमने 5% लगाया है, क्योंकि एक साल का ब्याज अगर 10% है 12 माह का, तो 6 माह का हमने कर दिया 5%। तो यहाँ पे हमने 100 में 5 जोड़ा तो 105 हो गया, बटाव में 100। उसके बाद में जो संख्याएं कट रही थी उनको काट लिया और जो बची थी वो संख्याएं 2 इंटू 11 इंटू 11 इंटू 21 थी, उनको हल किया तो आ गया 5082। फिर 5082 जो मिश्रधन है उसमें से 4000 मूलधन को घटा दिया तो 1082 जो है यहाँ पे चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा 2.5 साल का। ओके, इसके बाद में अगला सवाल है 12% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 10,000 रुपये का 1 वर्ष 2 माह का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। अब बहुत ही इजी है, समय दे रखा है अपने को 1 वर्ष और 2 माह का। 10,000 रुपये जो है मूलधन है और 12% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर दी गई है। तो अब आप इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले आपको बताएं कि 10,000 यहाँ पे लिखेंगे आप 10,000 इंटू 1 वर्ष यानी कि 12% है और मूलधन को हम हमेशा 100 मानते हैं, तो 100 प्लस 12 करेंगे तो हो जाएगा 112। कितना हो जाएगा? 112/100। ये तो हो गया एक साल का। अब ऊपर के जो 2 माह हैं, अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 12 महीने का 12% वार्षिक ब्याज है, ठीक है। 12 महीने पे 12%, तो 2 महीने पे 2% हो जाएगा, क्योंकि 12 में 12 का भाग दिया हमने, 12% में 12 का भाग दिया तो 1 आया। अब 1% जो है 1 माह का है, तो यहाँ पे 2 माह दिए हुए तो 2% हो जाएगा। तो आगे हम लिख देंगे 102/100। क्या लिखेंगे? 102/100 लिख देंगे। अब 2 जीरो में से 2 जीरो कैंसिल हो गया, यहाँ पे 2 जीरो से 2 जीरो और कैंसिल हो गया, पीछे बचे अपने पास 112 गुणा 102।
यानी कि 112 और 102 को आपको आपस में मल्टीप्लाई करना है। इन दोनों को अपन मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा 11,424, 11,424 आएगा, जो कि क्या होगा, मिश्रधन होगा। क्या होगा, मिश्रधन। 11,424 जो है वो होगा मिश्रधन। उसमें से जो मूलधन है 10,000 वो हम घटा देंगे तो जो संख्या होगी वो होगी 1424। क्या होगी, 1424, जो कि चक्रवृद्धि ब्याज होगा 1 वर्ष और 2 माह का। ओके, आशा करता हूँ कि अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आप इस वीडियो को दोबारा देखें तो आपको समझ में आ जाएगा। अब इसके बाद में आपके लिए आज का जो प्रैक्टिस का क्वेश्चन है वो ये है कि 20,000 रुपये की राशि का 20% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 2 वर्ष और 3 माह का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। अब जिस प्रकार से आपको ये 2 सवाल करवाए थे उसी प्रकार से आपको ये तीसरा सवाल करना है और इसका जो भी आपका आंसर आता है वो आप इस वीडियो के कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसका आपका आंसर क्या आया है, ताकि मेरे को भी पता लगे कि आपको कितना समझ में आ रहा है या नहीं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसका जो है नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, और अपने दोस्तों में और परिवार के सदस्यों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें और हमारे चैनल को लाइक भी करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।